दिल में प्यारे बाबा की याद है निरंतर, दिल में प्यारे बाबा की याद है निरंतर, तभी तो लगता है मुझे दिन रात में न अंतर। यादों की हर लहरों में है प्यार का समंदर,
यादों की हर लहरों में है प्यार का समंदर। अब तो जमी भी अपनी अपना ही आसमां है, तीनों लोक का मालिक वो मेरे हो गए जीवन भर। कहते मैं बैठा हूँ बच्चे तू चिंता ना कर, कहते मैं बैठा हूँ बच्चे तू चिंता ना कर।
ओम शांति। बेहद बाप के प्यार की सैकरीन खाने वाले सफलता संपन्न कर्मातीत ब्राह्मणों को गॉडली मॉर्निंग। एक है हमारी डायरी में, दिल में बाबा का नाम होना। दूसरा है बाबा की डायरी में, बाबा के दिल में हमारा नाम होना। क्या है ज़्यादा महत्वपूर्ण? कि हम बाबा के दिल में बस जाएं, बाबा को हमारा आकर्षण हो, है ना? ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हो सकता है ऐसा? कैसे होगा? बाबा आज 29 मई 2024 को ये राज खोलेंगे। हमें कर्मातीत बनना है। अवस्था हमारी परिपक्व हो, मैच्योर हो, कैसे पता चलेगा? बाबा आज निशानियां बताते हैं तो सभी ईमानदारी से चेक करेंगे और देखेंगे हम कहाँ तक पहुँचे हैं। सेवा में बाबा कब मदद करते हैं, कैसे करनी है सेवा, भक्ति की रस्म रिवाज कर्म कांड का क्या रहस्य है, क्या यथार्थ है, प्रत्यक्षता का पर्दा कैसे खुलेगा, ये सब जानने के लिए बुद्धि का ताला खोलकर सुनते हैं बुधवार की शिव वाणी। मीठे बच्चे, याद से याद मिलती है। जो बच्चे प्यार से बाप को याद करते हैं उनकी कशिश बाप को भी होती है।
याद से याद मिलती है। बाबा कहते हैं ना, मिठरा घुरते घुराए, तुम याद करो तो मैं याद करूँगा, तुम प्यार करो तो मैं प्यार करूँगा। तो याद से याद मिलती है। जो बच्चे प्यार से बाप को याद करते हैं उनकी कशिश बाप को भी होती है। बाबा ऐसे बच्चों की तरफ खींचा चला आता है जो बाबा को दिल से प्यार से याद करते हैं। बाबा को उनकी अट्रैक्शन, कशिश होती है। तो हमें बहुत प्यार से याद करना है ताकि बाबा के हम नयनों में समा जाएं, दिल में बस जाएं, बाबा की डायरी में अपना नाम दर्ज करा लें। प्रश्न, तुम्हारी परिपक्व अवस्था की निशानी क्या है? उस अवस्था को पाने का पुरुषार्थ सुनाओ। तुम्हारी परिपक्व अवस्था की निशानी क्या है और उसे कैसे पाया जाए? उत्तर में बाबा कहते हैं, जब तुम बच्चों की परिपक्व अवस्था होगी तो सब कर्मेंद्रियां शीतल हो जाएंगी। सभी कर्मेंद्रियां शीतल हो जाएंगी, स्थूल भी और सूक्ष्म भी। चेक करो, आंखें अब इधर उधर कहीं जाती हैं, मन बुद्धि इधर उधर भटकता है, जाना नहीं चाहते लेकिन पाँव उधर बढ़ जाते हैं, करना नहीं चाहते लेकिन हाथ वो कर्म कर लेते हैं, मुख से बोलना नहीं चाहते थे लेकिन निकल गया, ऐसा है अभी भी। तो बाबा कहते हैं जब तुम बच्चों की परिपक्व अवस्था होगी तो सब कर्मेंद्रियां शीतल हो जाएंगी, माना निर्विकारी बनते जाएंगे, काम क्रोध पर जीत पा लेंगे। कर्मेंद्रियों से कोई उल्टा कर्म नहीं होगा, अवस्था अचल अडोल बन जाएगी। इस समय की अडोल अवस्था से 21 जन्म के लिए कर्मेंद्रियां वश हो जाएंगी। तो कर्मेंद्रियों का मालिक बनना है, कर्मेंद्रियां मेरी गुलाम, मैं आत्मा मालिक। इस अवस्था को पाने के लिए अपनी जांच करो, नोट करने से सावधान रहेंगे। दिन भर में जो भी करते हैं ना, उसको नोट करना है, देखना है, पोता मेल देना है, रजिस्टर रखना है, तब तो सावधानी रखेंगे ना। योग बल से ही कर्मेंद्रियों को वश करना है। अब कर्मेंद्रियां वश कैसे होंगी? योग से। योग ही तुम्हारी अवस्था को परिपक्व बनाएगा। कितने भी पॉइंट्स हम सुन लें, लिख लें, लेकिन प्रैक्टिकल में यदि ज्ञान नहीं है तो फिर फायदा क्या। बाबा कहते हैं योग ही तुम्हारी अवस्था को परिपक्व बनाएगा। नॉलेज is might कहा जाता है ना, तो जानना ये तो अच्छी बात है, लेकिन स्वरूप बनना वो तो योग युक्त होंगे। जितना योग लगाएंगे तब बनेंगे, धारणा होगी तो स्थिति अवस्था हमारी परिपक्व बनेगी।
ओम शांति। यह है याद की यात्रा। सभी बच्चे इस यात्रा पर रहते हैं, सिर्फ तुम यहाँ नज़दीक में हो। बाबा के बच्चे तो सभी याद करते हैं, भक्त भी पहचानते नहीं लेकिन याद करते हैं। यहाँ तो हम सम्मुख हैं, पास में हैं। जो जो जहाँ भी हैं बाप को याद करते हैं तो वह ऑटोमेटिकली नज़दीक आ जाते हैं। धीरे धीरे देखो मधुबन पहुँच जाते हैं। जैसे चंद्रमा के आगे कोई सितारे बहुत नज़दीक होते हैं, कोई बहुत चमकते हैं, कोई नज़दीक कोई दूर भी होते हैं। देखने में आता है यह स्टार बहुत चमकता है। जितना बाबा के करीब रहेंगे ना, उतना ही चमकदार बनेंगे। यह बहुत नज़दीक है, यह तो चमकता ही नहीं है। देखते हैं ना कि यह स्टार बहुत चमकता है, ये नज़दीक है, ये तो चमकता ही नहीं है। तुम्हारा भी गायन है, तुम हो ज्ञान और योग के सितारे। ज्ञान सूर्य मिला है बच्चों को। बाप बच्चों को ही याद करते हैं जो सर्विसेबल बच्चे हैं। बाप है सर्वशक्तिमान। बाबा किनको याद करते हैं? सर्विसेबल बच्चों को। तो सर्वशक्तिमान बाप को सब याद करते हैं, उस बाप को ही याद करते हैं, तो याद से याद मिलती है। बाबा को हम क्यों याद करते हैं? भगवान को प्राप्तियों के लिए। और बाबा क्यों याद करते हैं? जो बच्चा कहना माने, सर्विस करे। तो जहाँ जहाँ ऐसे सर्विसेबल बच्चे हैं तो ज्ञान सूर्य बाप भी उन्हों याद करते हैं, बच्चे भी याद करते हैं। तो हमारा कनेक्शन ऐसे होता है, बाबा याद करे, हम याद करें और कनेक्ट हो गए। जो बच्चे याद नहीं करते उनको बाप भी याद नहीं करते। बाबा ने आज साफ साफ कह दिया, तुम मुझे याद नहीं करते तो मैं तुमको याद नहीं करता। उनको बाप की याद भी नहीं पहुंचती है। याद से याद जरूर मिलती है। हम याद करें और बाबा ध्यान न दे, बाबा याद न करे, ये हो नहीं सकता। तो बच्चों को भी याद करना है। बच्चे पूछते हैं, बाबा आप हमको याद करते हैं? देखो बच्चे माँ बाप से पूछते हैं ना, आप हमको याद करते हैं, आप हमें प्यार करते हैं, आपका फेवरेट कौन है? तो बाप कहते हैं क्यों नहीं, याद तो करते हैं। बाप कहते हैं क्यों नहीं। इस रीति बाप क्यों नहीं याद करते? जो जास्ती पवित्र हैं और बाप से बहुत प्यार है तो कशिश भी ऐसे करते हैं। हर एक अपने से पूछे कि हम कहाँ तक बाबा को याद करते हैं। आपको हिचकी नहीं आती, इसका मतलब आप बाबा को याद नहीं करते, क्योंकि बाबा फिर आपको याद करते तो हिचकी आती।
तो बाबा कहते हैं हर एक अपने से पूछिए कि हम कहाँ तक बाबा को याद करते हैं। एक की याद में रहने से फिर यह पुरानी दुनिया भूल जाती है। बाप को ही याद करते करते जाकर मिलते हैं। अब मिलने का समय आया हुआ है। ड्रामा का राज भी बाप ने समझाया है। बाप आते हैं, आकर बच्चों को अपना रूहानी बच्चा बनाते हैं। पतित से पावन कैसे बनो सो सिखाते हैं। बाप तो एक ही है, उनको ही सब याद करते हैं, परंतु याद सबको नंबरवार अपने अपने पुरुषार्थ अनुसार मिलती है। जितना हम याद करेंगे उससे कई गुना बाबा हमें याद करते हैं। जितना बहुत याद करेंगे वह जैसे कि सामने खड़े हैं। कर्मातीत अवस्था भी ऐसे होनी है। जितना याद करेंगे कर्मेंद्रियां चंचल नहीं होंगी। अब पता चला कि हमारी कर्मेंद्रियां क्यों धोखा देती हैं, क्योंकि हम बाबा को याद ही नहीं करते। याद करते तो विकर्म विनाश होते, कर्मेंद्रियां शीतल होती। कर्मेंद्रियां चंचल बहुत होती हैं ना, इसको ही माया कहा जाता है। कर्मेंद्रियों से कुछ भी खराब कर्म न हो। यहाँ योग बल से कर्मेंद्रियों को वश करना है। वो लोग तो दवाइयों से वश करते हैं, क्या क्या साधन अपनाते हैं ना साधु सन्यासी। तो बाबा कहते हैं यहाँ तो तुम्हें योग बल से कर्मेंद्रियों को शांत करना है। बच्चे कहते हैं बाबा यह क्यों नहीं वश होती हैं? बाप कहते हैं तुम जितना याद करेंगे उतना कर्मेंद्रियां वश हो जाएंगी। तो याद ही है एकमात्र उपाय कर्मेंद्रिय जीत बनने का। और कर्मेंद्रियां वश हो गई तो बाबा कहते हैं इसको कहा जाता है कर्मातीत अवस्था। कर्म के फल के प्रभाव से अतीत, परे, न्यारे, कर्म के बंधन से न्यारे, अप्रभावित। यह सिर्फ याद की यात्रा से ही होता है। इसलिए भारत का प्राचीन राजयोग गाया हुआ है। सो तो भगवान ही सिखलाएंगे। भगवान सिखलाते हैं अपने बच्चों को, तुम्हें इन विकारी कर्मेंद्रियों पर योग बल से जीत पाने का पुरुषार्थ करना है। एक एक कर्मेंद्रिय का दरबार लगाना है, चेक करना है। आँख, नाक, मुख, कान, त्वचा, हाथ, पैर, मुख, मलद्वार, मूत्रद्वार, मन, बुद्धि, संस्कार, सब चेक करना है। सबका दरबार लगाओ। ज्ञानेंद्रिय, स्थूल कर्मेंद्रियां, सूक्ष्म कर्मेंद्रियां। बाबा कहते हैं जितना याद करेंगे कर्मेंद्रियां वश हो जाएंगी।
ये कर्मातीत अवस्था है और ये याद की यात्रा से ही होगा। इसीलिए भारत का प्राचीन राजयोग गाया हुआ है, जो भगवान सिखाते हैं। भगवान किसको सिखाते हैं? अपने बच्चों को। और बच्चों को क्या करना है? इन विकारी कर्मेंद्रियों पर योग बल से जीत पाने का पुरुषार्थ करना है। संपूर्ण पिछाड़ी में होंगे। जब परिपक्व अवस्था होगी फिर कोई भी कर्मेंद्रियां चंचलता नहीं करेंगी। अभी चंचलता बंद होने से फिर 21 जन्म के लिए कोई भी कर्मेंद्रिय धोखा नहीं देगी। तो कर्मेंद्रियां अभी चंचल हो रही हैं, माना हमारे संपूर्ण अवस्था परिपक्व अवस्था में बहुत मार्जिन है, गैप है, तो उसको तय करना है। 21 जन्म के लिए कर्मेंद्रियां वश हो जाती हैं। सबसे मुख्य है काम। याद करते करते कर्मेंद्रियां वश होती जाएंगी। अभी कर्मेंद्रियों को वश करने से आधा कल्प के लिए इनाम मिलता है। वश नहीं कर सकते हैं तो फिर पाप रह जाते हैं। तुम्हारे पाप योग बल से कटते जाएंगे, तुम पवित्र होते जाते हो। यह है नंबर 1 सब्जेक्ट। बुलाते भी हैं पतित से पावन होने लिए, तो बाप ही आकर पावन बनाते हैं। बाप ही नॉलेजफुल है। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझो, बाप को याद करो। यह भी नॉलेज है। एक है योग की नॉलेज, दूसरा है 84 जन्म के चक्र की नॉलेज। एक तो है बाबा कहते हैं योग की नॉलेज कि खुद को आत्मा समझ परमात्मा बाप को याद करना है। दूसरा क्या करना है? 84 जन्म के चक्र की जो नॉलेज मिली है तो हमें स्वदर्शन चक्रधारी बनना है। तो दो नॉलेज है। फिर उसमें दैवी गुण ऑटोमेटिकली मर्ज है। तो ज्ञान हो गया, योग हो गया और फिर धारणा है। और ये होएगा तो सेवा तो ऑटोमेटिक हो जाएगी। तो बच्चे जानते हैं हम मनुष्य से देवता बनते हैं तो दैवी गुण भी जरूर धारण करने हैं, अपनी जांच करनी है। नोट करने से अपने ऊपर सावधान रहेंगे। अपने कर्मेंद्रियों का दरबार लगाएंगे, चेक करेंगे तो आगे के लिए सावधान रहेंगे। अपनी जांच रखेंगे तो कोई भूल नहीं होगी। बाप खुद कहते हैं मामेकम याद करो, तुमने ही मुझे बुलाया है क्योंकि तुम जानते हो बाबा पतित पावन हैं। वह जब आते हैं तभी यह डायरेक्शन देते हैं। अब इस डायरेक्शन पर अमल करना है आत्माओं को। हमने बुलाया तो अब कहना मानो, हमने बुलाया बाबा चला आया तो अब बाबा का कहना मानो।
तुम पार्ट बजाते हो इस शरीर द्वारा, तो बाप को भी जरूर इस शरीर में आना पड़े। यह बहुत वंडरफुल बातें हैं। त्रिमूर्ति का चित्र कितना क्लियर है। ब्रह्मा तपस्या कर यह बनते हैं, फिर 84 जन्मों के बाद यह बनते हैं। यह भी बुद्धि में याद रहे कि हम ब्राह्मण 100 देवता थे, फिर 84 का चक्र लगाया, अब फिर देवता बनने के लिए आए हैं। जब देवताओं की डायनेस्टी पूरी हो जाती है तो भक्ति मार्ग में भी बहुत प्रेम से उनको याद करते हैं। अब वह बाप तुमको यह पद पाने लिए युक्ति बताते हैं। तो सतयुग त्रेता में तो बाबा कहते हैं राजाई की मान सम्मान मिला, लेकिन बाद में द्वापर से भी पूजनीय बनते हैं, पूज्य बन जाते हैं। लेकिन पद पाने के लिए बाबा कहते हैं युक्ति क्या है कि बाप को याद करो। याद भी बहुत सहज है, सिर्फ सोने का बर्तन चाहिए। बुद्धि कैसी हो? सोने का बर्तन। जितना पुरुषार्थ करेंगे उतनी पॉइंट्स इमर्ज होंगी। ज्ञान भी अच्छा सुनाते रहेंगे, समझेंगे, जैसे कि बाबा हमारे में प्रवेश कर मुरली चला रहे हैं। पहले तो ये सब बातें पता ही नहीं थी ना, अब देखो मुख से निकलती हैं तो क्या है, बाबा मदद करते हैं ना। बाबा कब प्रवेश करके किस आत्मा को क्या टच करा देंगे तो ये तो किसी को भी नहीं पता, किसी सेवाधारी को नहीं पता। तो बाबा कहते हैं कि समझेंगे जैसे कि बाबा हमारे में प्रवेश कर मुरली चला रहे हैं। बाबा भी बहुत मदद करते हैं, औरों का भी कल्याण करना है, वह भी ड्रामा में नोंद है। एक सेकंड न मिले दूसरे से, टाइम पास होता जाता है। इतने वर्ष इतने मास कैसे पास होते हैं, शुरू से लेकर टाइम पास होता आया है। यह सेकंड फिर 5000 वर्ष बाद रिपीट करेंगे। यह भी अच्छी रीति समझना है और बाप को याद करना है, जिससे विकर्म विनाश हो, और कोई उपाय नहीं। पाप काटने के और कोई उपाय है किसी के पास तो कोई बताए आके। बाबा चैलेंज करते हैं। हाँ, एक मुरली में बाबा ने कहा ना कि चैलेंज है, चुनौती है, कोई और तरीका है तो बताओ। बाबा कहते इतना समय जो कुछ करते आए हो वह सब थी भक्ति। कहते भी हैं भक्ति का फल भगवान देंगे। क्या फल देंगे, कब और कैसे देते हैं, यह कुछ भी पता नहीं है। बाप जब फल देने के लिए आवे तब लेने वाले और देने वाले इकट्ठे हों। फल मिलना है ना तो किसी से मिलेगा। तो अभी देखो लेने वाले देने वाले इकट्ठे हैं। ड्रामा का पार्ट आगे चलता जाता है। सारे ड्रामा में अभी यह है अंतिम life, अंतिम जन्म है ना।
हो सकता है कोई शरीर भी छोड़ दे और कोई पार्ट बजाना है तो जन्म भी ले सकते हैं। अब किसी का कोई हिसाब किताब है, कार्मिक अकाउंट है, तो जन्म तो लेना ही पड़ेगा। किसका बहुत हिसाब किताब होगा तो जन्म भी ले सकते हैं। किसके बहुत पाप होंगे तो घड़ी घड़ी एक जन्म ले फिर दूसरा तीसरा जन्म लेते छोड़ते रहेंगे। हाँ, जल्दी जल्दी आत्मा शरीर छोड़ेगी और हिसाब किताब पूरा करेगी। गर्भ में गया, दुख भोगा, फिर शरीर छोड़ दूसरा लिया। देखते हैं ना, कई बच्चे गर्भ में ही अब शरीर छोड़ देते हैं, गर्भ में ही मृत्यु हो जाती है, किसी की पैदा होते ही हो जाती है। ये तो अपना अपना हिसाब किताब है। काशी कलवट में भी यह हालत होती है, एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं। पाप सिर पर बहुत है, योग बल तो है नहीं। काशी कलवट खाना यह है अपने शरीर का घात करना। शरीर का घात होता है। आत्मा भी समझती है यह घात करते हैं। कहते भी हैं बाबा आप आएंगे तो हम आप पर बलिहार जाएंगे। बाकी भक्ति मार्ग में बलि चढ़ते हैं, वह भक्ति हो जाती है। तो आत्महत्या बोलते हैं ना, तो बाबा कहते हो तो जीव घात होता है। आत्मा तो अजर अमर अविनाशी है ना। तो भक्ति मार्ग में बलि चढ़ते हैं, वह भक्ति हो जाती है। दान पुण्य तीर्थ आदि जो कुछ भी करते हैं वह किससे लेन देन होती है? किससे होती है? देते हैं लेते हैं किससे? पाप आत्माओं से। रावण राज्य है ना। बाप कहते हैं खबरदारी से लेन देन करना। तो अब तो और हिसाब किताब बढ़ाना नहीं है, बहुत समझना है ना। मिसयूज हुआ तो फिर हम भी सहभागी बन जाते हैं। तो बाबा कहते हैं खबरदारी से लेन देन करना। वहाँ कहाँ कोई खराब काम में लगाया तो सिर पर बोझा चढ़ जाएगा। दान पुण्य भी बड़ा खबरदारी से करना होता है। कहते हैं ना हमने अच्छे भाव से किया, दूसरा मिसयूज करे तो क्या है, नहीं। तो दान भी सुपात्र को देखकर करना है, बाबा कहते हैं। तो गरीबों को तो अन्न और कपड़े का दान किया जाता है। दान पुण्य भी खबरदारी से करो। गरीबों को तो अन्न और कपड़े का दान किया जाता है, वह आजकल धर्मशालाएं आदि बनाकर देते हैं। साहूकारों के लिए तो बड़े बड़े महल हैं, गरीबों के लिए हैं झोपड़ियाँ। कैश का लेन देन जो है, कैश का दान बहुत सोच समझ के करना है। तो बाबा कहते हैं साहूकारों के महल हैं और गरीबों की झोपड़ियाँ हैं। वह तो गंदे नाले के आगे रहे हुए हैं। उस किचड़े की खाद बनती है जो बिकती है, जिस पर फिर खेती आदि होती है। देखा है ना स्लम एरिया, हाँ मुंबई में है ना धारावी। देखो बाबा कहते हैं सतयुग में तो ऐसे किचड़े आदि पर खेती नहीं होती है। आजकल तो देखो सब्जियां वगैरह सब कैसे कीचड़ में उग रही हैं, कितनी गंदगी है।
वहाँ तो नई मिट्टी होती है। बाबा कहते हैं वहाँ किचड़े पर खेती नहीं होती है, वहाँ तो नई मिट्टी होती है। उसका नाम ही है पैराडाइज। नाम भी गाया हुआ है, पुखराज परी सब्ज परी। सब्ज परी, हाँ, सब्ज माना सब्जी का रंग कैसा हरा होता है ना, तो पन्ना, पुखराज पीला, तो नाम भी गाया हुआ है पुखराज परी सब्ज परी। रत्न है ना। कोई कितनी सर्विस करते हैं, कोई कितनी करते हैं। कोई कहते हम सर्विस नहीं कर सकते हैं। बाबा के रत्न तो सभी हैं, परंतु उनमें भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार हैं जो फिर पूजे जाते हैं। पूजा होती है देवताओं की। भक्ति मार्ग में अनेक पूजाएं होती हैं। हाँ, किसकी किसकी पूजा नहीं हो रही है देखो। वह सब ड्रामा में नोंद है, जिसको देखकर मजा आता है। भक्ति में भी टाइम पास होता है ना, मनोरंजन है। हम एक्टर्स हैं। इस समय तुमको नॉलेज मिलती है, तुम बहुत खुश होते हो, जानते हो भक्ति का भी पार्ट है। भक्ति में भी बड़े खुश होते हैं। गुरु ने कहा माला फेरो, बस उस खुशी में फेरते ही रहते हैं, समझ कुछ भी नहीं। रटा रटाया बोलते जाएंगे, लेकिन मन बुद्धि देखो कहाँ जाती है। बाबा कहते समझते कुछ भी नहीं है। गुरु ने कहा बस करना है। शिव निराकार है, उनको भला दूध पानी आदि क्यों चढ़ाते हैं? शिवलिंग पे देखो इतना दूध चढ़ाते हैं, नालियों में बह रहा है दूध, क्यों चढ़ाते हैं? मूर्तियों को भोग लगाते हैं, वह कोई खाती थोड़ी है। हाँ, भक्ति का पेशगीर कितना बड़ा है, भक्ति का विस्तार कितना बड़ा है। भक्ति है झाड़, ज्ञान है बीज। रचता और रचना को सिवाय तुम बच्चों के और कोई नहीं जानते। कोई कोई बच्चे तो अपनी हड्डियां भी इस सर्विस में स्वाहा करने वाले हैं। दधीची ऋषि ने किया ना, अपनी हड्डियां दी और उससे फिर अस्त्र शस्त्र बनाए गए। तो बाबा कहते हैं अपनी हड्डियां भी इस सर्विस में स्वाहा करने वाले हैं, माना तन मन धन, अपना रोम रोम, अपने खून का एक एक कतरा, सब कुछ इस यज्ञ में लगा देंगे, माना 100% संपूर्ण समर्पण। तुमको कोई कहते हैं यह तुम्हारी कल्पना है। अरे यह तो वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी रिपीट होती है, कल्पना रिपीट थोड़ी होती है। यह तो नॉलेज है, यह है नई बातें नई दुनिया के लिए।
कई कहते हैं ना कि ये ज्ञान तो अच्छा है लेकिन ये दादा लेखराज जी परमात्मा के नाम से ये दे रहे हैं ज्ञान। ऐसा ज्ञान तो देखो कोई मनुष्य दे ही नहीं सकता है। तो यह है नई बातें नई दुनिया के लिए। भगवान उवाच, भगवान भी नया, उनके महावाक्य भी नए। भगवान भी नया, उनके महावाक्य भी नए। तो कोई भी पुस्तक में, कहीं की भी लाइब्रेरी, कोई भी देश, ऐसे महावाक्य, ऐसे सेंटेंसेस कहीं नहीं है, ऐसी मुरली कहीं नहीं है। तो वंडरफुल पढ़ाई है ना। हम बच्चे भी देखो वंडरफुल, गुप्त रीति से जो हमें पढ़ा रहा है भगवान निराकार, हमने उनको पहचान लिया। तो बाबा जोरदार तो बच्चे भी जोरदार हैं, है ना। दादी प्रकाशमणि एक बार बाबा से बात कर रही थी तो बाबा ने कहा कि तुमको ऐसा बाबा कहीं नहीं मिलेगा तुम लोगों को। तो दादी ने बड़े नशे से कहा, बाबा आपको ऐसे बच्चे भी नहीं मिलेंगे हमारे जैसे, है ना। तो भगवान भी नया, उनके महावाक्य भी नए। वह कहते हैं कृष्ण भगवान उवाच, तुम कहते हो शिव भगवान उवाच। हर एक की अपनी अपनी बातें हैं, एक न मिले दूसरे से। यह है पढ़ाई, स्कूल में पढ़ते हो, कल्पना की तो बात ही नहीं। बाप है ज्ञान का सागर, नॉलेजफुल, जबकि ऋषि मुनि भी कहते हैं हम रचता रचना को नहीं जानते हैं, नेति नेति कहते हैं। उन्हों को यह नॉलेज कहाँ से मिले, जबकि आदि सनातन देवी देवता ही नहीं जानते। जिन्होंने जाना उन्होंने पद पाया। फिर जब संगम युग आए तब बाप आकर समझाए। नए नए इन बातों में मूंझते हैं, कहते हैं बस तुम इतने थोड़े ही राइट हो, बाकी सब झूठे हैं। सिर्फ आप जो ब्रह्मा कुमारियाँ कह रही हैं, क्या खाली आप ही सच बोल रहे हैं, बाकी सब झूठ है दुनिया में। तुम समझाते हो गीता जो माई बाप है उसे ही खंडन कर दिया है, बाकी सब तो रचना है, उनसे वर्षा मिल न सके। वेदों शास्त्रों में रचता और रचना की नॉलेज हो न सके। पहले तो बताओ वेदों से कौन सा धर्म स्थापन हुआ? धर्म तो है ही चार, हर एक धर्म का धर्मशास्त्र एक ही होता है। आदि सनातन देवी देवता धर्म, तो कौन सा धर्मशास्त्र हो गया? गीता हो गई। और इस्लाम का कुरान हो गया, बौद्ध का धम्मपद त्रिपिटक हो गया, और ईसाइयों का बाइबल हो गया। तो चार धर्म, धर्मशास्त्र चार। बाबा कहते बाकी तो फिर क्या है, और भी धार्मिक पुस्तकें हैं ना वो।
तो बाप ब्राह्मण कुल स्थापन करते हैं, ब्राह्मण ही फिर सूर्यवंशी चंद्रवंशी कुल में अपना पद पाते हैं। बाप आकर तुमको सम्मुख समझाते हैं इस रथ द्वारा। रथ तो जरूर चाहिए, आत्मा तो है निराकार, उनको साकार शरीर मिलता है। आत्मा क्या चीज है उनको ही नहीं जानते तो बाप को फिर कैसे जानेंगे। राइट तो बाप ही सुनाते हैं, बाकी सब है अनराइटियस, जिससे फायदा कुछ भी नहीं। माला किसकी सिमरते हैं? माला किसकी सिमरते हैं? कुछ पता नहीं, बाप को ही नहीं जानते। बाप खुद आकर अपना परिचय देते हैं। खुदा खुद आकर परिचय देता है। प्रभु जो इस भू से परे है, हाँ, परम धाम से आते हैं। स्वयंभू जो स्वयं इस भूमि पर आया। ईश्वर, हाँ, सबकी इच्छाएं पूरी करने वाला, वरदान देने वाला। तो खुदा तो खुद आकर अपना परिचय देते हैं। ज्ञान से सद्गति होती है। आधा कल्प है ज्ञान, आधा कल्प है भक्ति। भक्ति शुरू होती है रावण राज्य से। भक्ति से सीढ़ी उतरते उतरते तमो प्रधान बन पड़े हैं। किसके भी ऑक्यूपेशन को नहीं जानते हैं। भगवान की कितनी पूजा करते हैं, जानते कुछ भी नहीं। तो बाप समझाते हैं इतना ऊंच पद पाने के लिए अपने को आत्मा समझना है और बाप को याद करना है। इसमें है मेहनत। अगर किसकी बुद्धि मोटी है तो मोटी बुद्धि से याद करें। चलो बहुत ज़्यादा ज्ञान नहीं समझ में आता है, तो विस्तार में नहीं जाना है, सार, हाँ, सिर्फ बाबा को याद करो, परंतु याद एक को ही करें। हाँ, फिर ये नहीं कि इसको उसको सबको। गाते भी हैं, बाबा आप आएंगे तो आपसे ही बुद्धि योग जोड़ेंगे। अब बाप भी आए हैं, तुम सब किससे मिलने आए हो? जो प्राण दान देते हैं। हाँ, मरे हुए थे ना हम, देखो बाबा ने जिंदा कर दिया, जीना सिखा दिया, और फिर कहते हैं जीते जी मर जाओ। ये बाबा ही कह सकते हैं। तो जो हमें मूर्छित से सुरजीत कर देते हैं। तो किससे मिलने आए हैं हम? जो प्राणदान देते हैं, आत्मा को अमरलोक में ले जाते हैं। बाप ने समझाया है, काल पर जीत पहनाता हूँ, तुमको अमरलोक में ले जाता हूँ। दिखाते हैं ना, अमर कथा पार्वती को सुनाई। तो अमर कथा सुनाई, अमरलोक में जाने की कथा। पार्वती, हम आत्माएं पार्वतन में रहने वाली पार्वतियाँ। और कहाँ सुनाई? कैलाश पर्वत पर, ऊंचाई पर। तो माउंट आबू देखो ऊंचाई पर है, और कितनी ऊंची स्थिति में रहेंगे तो ये ज्ञान समझ में आता है ना। तो बाबा कहते हैं अब अमरनाथ तो एक ही है। अमरनाथ ने शिव बाबा ने कथा सुनाई पार्वतियों को, तो हिमालय पहाड़ पर बैठ थोड़ी कथा सुनाएंगे। भक्ति मार्ग की हर बात में वंडर लगता है। हाँ देखो, अभी जो जो हो रहा है उसकी कहानियाँ बनाई हैं, तो बात तो यहाँ ऊंची स्थिति की है ना। तो आत्मा समझ के परमात्मा बाप से हमें ज्ञान सुनना है। परमात्मा हमारा टीचर है। ऐसी ऊंची स्थिति में स्थित होकर मुरली सुनेंगे तब समझ में आएगी, तब धारणा होगी। हाँ, और आत्मा समझ के ही परमात्मा बाप को याद करना है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लगे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सार पहला पॉइंट, योग बल से कर्मेंद्रिय जीत बन संपूर्ण पवित्र बनना है। इस अवस्था को पाने के लिए अपनी जांच करते रहना है। दूसरा, सदा बुद्धि में याद रखना है कि हम ही ब्राह्मण सो देवता थे, अब फिर देवता बनने के लिए आए हैं, इसलिए बहुत खबरदारी से पाप और पुण्य को समझकर लेन देन करनी है। वरदान है सर्व सत्ताओं को सहयोगी बनाए प्रत्यक्षता का पर्दा खोलने वाले सच्चे सेवाधारी भव। सर्व सत्ताओं को सहयोगी बनाए प्रत्यक्षता का पर्दा खोलने वाले सच्चे सेवाधारी भव। कौन सी सत्ताएं हैं? राज सत्ता, धर्म सत्ता, विज्ञान की सत्ता, है ना। तो बाप दादा कहते हैं प्रत्यक्षता का पर्दा तब खुलेगा जब सब सत्ता वाले मिलकर कहेंगे कि श्रेष्ठ सत्ता, ईश्वरीय सत्ता, आध्यात्मिक सत्ता है, तो यही एक परमात्म सत्ता है। परमात्म सत्ता ही सर्वश्रेष्ठ है और वो यही है। ये जब सब सत्ता वाले कहेंगे, बाबा कहते हैं तब प्रत्यक्षता का पर्दा खुलेगा। सभी एक स्टेज पर इकट्ठे हो, ऐसा स्नेह मिलन करे। इसके लिए सबको स्नेह के सूत्र में बांध समीप लाओ, सहयोगी बनाओ। महामंडलेश्वर हैं, राजनेता हैं, साइंटिस्ट हैं, बाबा कहते हैं सबको स्नेह के सूत्र में बांधो, एक मंच पर लेकर आओ, सहयोगी बनाओ। यह स्नेह ही चुंबक बनेगा जो सब एक साथ संगठन रूप में बाप की स्टेज पर पहुंचेंगे। तो अब अंतिम प्रत्यक्षता के हीरो पार्ट में निमित्त बनने की सेवा करो, तब कहेंगे सच्चे सेवाधारी। सभी VIPs को बाबा कहते हैं ना, माइक आत्माओं को सबको एक साथ लेकर जाओ।
नए बच्चे बाबा को उलाहना देते हैं कि हमारा पार्ट शुरू से नहीं हुआ, हमें इतनी देर से पता लगा। तो प्रत्यक्षता में तो पार्ट निभा सकते हैं ना। हीरो बनना, किसी का स्थापना में रोल था, किसी का प्रत्यक्षता में है। तो बाबा कहते हैं तो अब अंतिम प्रत्यक्षता के हीरो पार्ट में निमित्त बनने की सेवा करो, तब कहेंगे सच्चे सेवाधारी। स्लोगन है, सेवा द्वारा सर्व की दुआएं प्राप्त करना, यह आगे बढ़ने की लिफ्ट है। कहते हैं ना, करो सेवा तो मिलेगा मेवा, तो दुआएं सबसे बड़ा मेवा है। तो सेवा द्वारा सर्व की दुआएं प्राप्त करना, यह आगे बढ़ने की लिफ्ट है। दुआएं हमें आगे बढ़ाती हैं। तो ये थी आज की मुरली। रिवाइज करने के लिए आज के पॉइंट हैं। पहला, याद। बाबा को याद करेंगे तो कशिश, बाबा को हमारी कशिश होगी। दूसरा, परिपक्व अवस्था होगी तो क्या होगा? कर्मेंद्रियां शीतल होंगी। तीसरा, बोझ में वृद्धि हो जाती है। कब? जब हम गलत लेन देन करते हैं, इसलिए बहुत खबरदार रहना है। और चौथा, प्रत्यक्षता का पर्दा कब खुलेगा? जब एकता होगी, सभी सत्ताएं एक मंच पर आ जाएंगी, एक साथ कहेंगे कि हाँ मेरा बाबा आ गया, यही ईश्वरीय सत्ता है, यही परमात्मा सत्ता है, ये सर्वश्रेष्ठ है। और पांचवा, लिफ्ट। कैसे मिलेगी आगे बढ़ने के लिफ्ट? हाँ, जब सेवा से दुआएं कमाएंगे। तो याद, परिपक्व अवस्था, बोझ में वृद्धि अब नहीं करना है, गलत लेन देन नहीं करना है, प्रत्यक्षता का पर्दा और लिफ्ट। ओम शांति।
दुनिया की भीड़ से मुझे अपना है बनाया,
मुझको गले लगा के गोदी में है बिठाया।
माया की उलझनों से बाबा तूने निकाला, नैया भंवर में जिसकी तुमने उसे बचाया।
दे दी है सदा के लिए मुस्कान चेहरे पर, कहते मैं बैठा हूँ बच्चे तू चिंता ना कर, कहते मैं बैठा हूँ बच्चे तू चिंता ना कर।